एक जून 2002 को क्रिकेट जगद एक बड़े हादसे का चश्मदीद बना आजी के दिन 16 साल पहले दक्षिन अफ्रिका के पूर्फ कप्तान हैंसी क्रोन से विमान हादसे में मारे गए थे दक्षिन अफ्रिका के पश्चिवी केप के एक शहर जौर्ज के पास ये दुर्गटना हुई थी उनकी मौत एक गुथी की तरह रही जिसकी वज़र सामने ही नहीं आई क्रिकेट के भगवान कही जाने वाले मास्टर ब्लास्टर सचिन टेंदूलकर को दुनिया के जिस गेनबाज ने सबसे ज़्यादा परिशान किया वो भी हैंसी क्रोन से ही थे इसे सचिन ने कई मरतबा अलग-अलग मंचों पर माना है Sachin ने कहा कि Kronze ने उन्हें इतना ज्रादा परिशान किया कि वह समझ नहीं पाते थे कि उनके खिलाफ क्या किया जाए Master Blaster ने के इंटिव्यू में बताया कि उन्हें सबसे ज्रादा परिशान करने वाला गेंबास हैंसी ही था Hansi के बड़े भाई France ने एक इंटिव्यू में बताया था कि Kronze ने अपनी मौत एक दशक पहले ही देख ली थी France ने बताया था कि एक कार हादसे के बाद Kronze मज़भ और इश्वर के बहुत करीब हो गए थे वो उस कार में सबार थे जिसकी टकर से एक छोटी लड़की की मौत हो गई थी और इसके बाद उनमें ये बदलाओ हुए और समय का चक्र देखिए हैंसी की वह विश्यवारी तब सही साबित हुई जब 1 जून 2002 को उनकी एक विमान हादसे में मौत हो गई ऐसी ही खबरों के लिए देखते रिए न्यूस टाइम्स इंडिया